हेलो सर, हेलो फ्रेंड्स, मैं Kalpana, आप सबकी प्यारी सहेली, प्यारी फ्रेंड। आज मैं आप लोगों के लिए एक नया वीडियो लाई हूँ जो गिनी पिग पर है, जो इस वक्त ठंड का मौसम है और सर्दियाँ बहुत तेज़ी से बढ़ रही हैं और इस मौसम में हम अपने गिनी पिग को कैसे बचा कर रख सकते हैं और हेल्दी रख सकते हैं, इस पर मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो बना रही हूँ। प्लीज़ आप लोग को पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मेरा वीडियो देखते रहिए ताकि मैं और आप लोगों के लिए नए वीडियो बनाते रहूँ। इस वक्त शाम के सवा चार बज रहे हैं और शाम के समय तो ठंड बढ़ती ही है दोस्तों, इसलिए इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। शाम के समय मैं अपनी गिनी पिग को किस तरह से रखती हूँ। इसका तीन टाइम का भोजन सुबह से हो चुका है और इस समय भोजन दूंगी, फिर रात को नौ बजे भोजन दूंगी और फिर इन लोग को सुबह फिर देखूंगी। तो देखिए मैं क्या करती हूँ। पहले तो मैं गिनी पिग लाई, उन लोग के लिए घर लाई, एक ये पिंजरा एक दो पिंजरा, क्योंकि गिनी पिग ज़्यादा होते हैं तो दो में रखना पड़ता है, एक बेबी वाला और एक सिंगल वाले को अलग रखना पड़ता है ताकि बेबी को कोई नुकसान न हो। और गर्मियों को, गर्मियों का जब मौसम आता है तो इन लोग को पानी देने के लिए मैं एक ख़ास किस्म की तरकीब निकाली हूँ, मतलब जुगाड़ जो कहिए, जुगाड़ निकाली हूँ। पहले मैं इसे कटोरी में पानी देती थी, कटोरी में चावल देती थी, तो क्या करता था ना, ये जो दोनों है ना, इसमें से ये, ये वाला गिनी पिग मेरा बहुत शरारती है, जो बार बार कटोरी को पलट देता था, पिंजरे में से पलट देता था। तो फिर मैंने क्या किया कि आप देख रहे हैं ये एक बोतल है, जो ये मेरा सोडे का बोतल है, आप फंटा का भी ले सकते हैं, छोटा साइज वाला बोतल कोको कोला का, पेप्सी का, कोई भी ले सकते हैं। तो छोटा साइज़ का जो आपका पिंजरा का साइज से बराबर मैच खाता हो, इस तरह का बोतल या जैसे आप फ्लावर के लिए कटिंग करते हैं, मैंने बीच से इसको कट कर दिया है और इधर छोटे-छोटे होल बना दिए हैं। आपको दिखाती हूँ, देखिए इस तरह को एक दो तीन होल बना दिए हैं। और जो पतला वाला वायर तार आता है किसी भी चीज़ से, इसको मैं टाइट कर दिए हूँ अंदर से। अब मैं इसमें पानी डाल देती हूँ ताकि ये इस तरीके से देखिए आप, ताकि ये गिनी पिग इसमें से पानी को पीती है और ये न हिलता है, न डोलता है, न पानी गिरता है। और जब भी हमको मतलब चेंज करना होता है इसको धो देते हैं आराम से और पिंजरा को ऐसे गिनी पिग को निकाल करके सारा पानी कर देते हैं। ये एकदम फिक्स हो गया है मेरा पानी वाला। गर्मी का सीजन में पानी डाल देती हूँ दो बार, गिनी पिग आराम से पीती है। और ठंड का मौसम है दोस्तों, तो इसको मैं दिन भर धूप में रखती हूँ। गर्मी ज़्यादा पड़े तो बचाना है, धूप और ठंड ज़्यादा पड़े तो दोस्तों ये दोनों छोटे बेबी को बचाना होता है। अब मैं अब मैं क्या करूँगी, ये हो गया इन लोगों का बेडरूम। हम लोग का जिस तरह से बेडरूम होता है ना दोस्तों, इन लोग का ये बेडरूम हो गया। इसमें मैं पानी डाल दी हूँ, इसमें इतना बड़ा होल है जिसमें आराम से ये पानी पीता है। इसमें मैं लगाऊंगी दो छोटे छोटे बेड, ये जो मेरे बेबी का था, जिस पे सुसु अगर करे तो सोख लेता है सारा, वो वाला मटेरियल है। इसको मैं बना दी हूँ मैं अपनी गिनी पिग का। अभी ठंड ज़्यादा पड़ रहा है दोस्तों, तो मैं दोनों को साथ में ही कर दे रही हूँ। ये हो गया दोनों का बेड। अब दोनों का मैं फूड डालूँगी। ये देखिए, ये एकदम फ्रेश ताज़ा वेजिटेबल है जो मैं अपने गार्डन से अभी तोड़ करके लाई हूँ। ये सारा को मैं इसमें रख दूँगी और नौ बजे मैं इसको दूँगी गर्म रोटी हो गया, ब्रेड हो गया, कोई भी चीज़। और मैं डाली हूँ इसमें वन टमाटो, खा लेगी। ये भी मेरा गार्डन का खुद का है, ये खा लेगी तो मैं और टमाटो दूँगी। ये हो गया मेरा बेडरूम बेबी का तैयार। मैं दोनों का नाम भी रखी हूँ। अब इसमें जाएगा मेरा ये, ये हो गया टीनी, ये मेरी फीमेल है। ये हो गया आपका, बहुत भागती है, बहुत भागती है। ये देखिए, ये मैं दिखाती हूँ। ये है मेरा छोटू सा बेबी सा, ये क्यूटी क्यूटी पाई सा, जिसका छोटू छोटू कान है, स्वीट स्वीट बेबी है। ये हो गया मेरा मेल। अब मैं दोनों को कर दूंगी बंद। देखिए कितना तेज़ी से पालक खा रही दोनों। देखिए पालक, टमाटो, कैरोट, खीरा इन लोग का फेवरेट है दोस्तों। इस सीज़न में इन लोग को मैं पालक ज़्यादा देती हूँ, टमाटो ज़्यादा देती हूँ, तो ये हेल्दी रहते हैं एकदम। ये हो गया इसको। अब इस पिंजड़ों को मैं ऊपर से मोटा कपड़ा से ढक देती हूँ। बोरी है, बोरी से ढक दीजिए, कंबल है तो कंबल से ढक दीजिए, ढक देती हूँ। और इस पिंजड़े के नीचे भी मैं रखती हूँ दोस्तों। मैं जहाँ सोती हूँ मैं वहीं रखती हूँ। मैं इस तरह का जो बोरा होता है इसको बिछाती हूँ, पहले नीचे, इसके नीचे फैला देती हूँ दो तीन, इसके ऊपर इसको इस तरह से रखती हूँ ताकि ये सुसु वगैरह करे, गंदगी जितना करे सुबह निकाल करके ये दोनों को धोती हूँ। मैं पर डे साफ़ करती हूँ क्योंकि साफ़ सफाई पर ज़्यादा मैं ध्यान देती हूँ। और इसको ऊपर से ढक देती हूँ। दोनों आराम से रात भर खाती रहती है, पीती रहती है और सोती है। तो ये तो हो गया सर्दियों को मैं अपना शाम का रूटीन बताई हूँ गिनी पिग का कैसे रात भर इसको रखती हूँ। बाकी का मैं आगे का वीडियो में डालूँगी दोस्तों। प्लीज़ दोस्तों अगर मेरे वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ताकि मैं और अच्छे अच्छे वीडियो बनाकर आप लोगों को डाल सकूँ। मैं Kalpana, thank you.